तो हम पिवट के साथ, Pivot Table के साथ हम Dashboard बनाने जा रहे हैं, जो कि आपके सामने दिख रहा है। हम इसी को Dashboard में कन्वर्ट करेंगे। तो हम इसको सिलेक्ट, आधा रिपोर्ट आज बनाएंगे, आधा रिपोर्ट आप बनाइए, अदरवाइज मैं कल आपको बना के दिखाऊँ। तो हमने एक Pivot Table लिया, इसमें हम यहाँ पे हम सपोर्ट शीट का नाम इसमें देते हैं सपोर्ट। उसके बाद हम यहाँ पे डैशबोर्ड्स बनाएंगे। ये हमारा दूसरा शीट जो होगा डैशबोर्ड्स का होगा, और ये हमारा data है, तो हमने शीट का नाम data कर दिया। सॉरी, ये सब ये हो जाएगा Dashboard या फाइनल रिपोर्ट जो भी कहिए, और ये हो जाएगा हमारा data, और ये आएगा सपोर्ट। ओके, अब इसमें सबसे पहले मुझे चाहिए कैटेगरी बाय सेल्स और परसेंटेज ऑफ टोटल, राइट। तो कैटेगरी को मैंने रखा इसमें रो में, और हमने यहाँ पे सेल्स को रखा, और यहाँ हमारे पास सेल्स, एक मिनट data में आते हैं, सेल्स है हमारे पास, मैप सेल्स है।
क्वार्टर है।
उसके बाद यहाँ हम सपोर्ट में आते हैं और यहाँ हम वापस सेल्स, क्योंकि मुझे यहाँ पे चाहिए परसेंटेज कि कितना कंट्रीब्यूशन हुआ है सेल का, और इस पे हम राइट क्लिक पे वैल्यू फील्ड पे जाते हैं और इसमें हम सम लेते हैं और यहाँ परसेंटेज ऑफ कॉलम टोटल, ठीक है, ताकि इसका कंट्रीब्यूशन निकल जाए। तो कंट्रीब्यूशन निकल गया। हाँ बोलिए बोलिए सर, सुजीत बात कर रहा हूँ। हाँ सर, अभी क्लास में हूँ, क्लास बाद कॉल करूँ आपको। और इसको हमने राइट क्लिक करके कर दिया है शॉर्ट, क्योंकि इसको शॉर्ट करना हो, ठीक है। राइट क्लिक शॉर्ट, शॉर्ट हो गया, सॉरी राइट क्लिक यहाँ पे sort, higher largest to smallest, okay. और एक टोटल सेल्स की जगह पे यहाँ पे हम सेल्स का लिख देते हैं फील्ड, सेल्स है तो स्पेस दे देते हैं। रो लेवल इसके जगह पे हम कर देते हैं कैटेगरी, कैटेगरी, और फिर इसको यहाँ से हम करते हैं छोटा, इसको छोटा, और इसको हम कर देते हैं परसेंटेज ऑफ टोटल। एक कंट्रीब्यूशन दिखा देता है परसेंटेज ऑफ टोटल। और इसको यहाँ से डबल क्लिक करते हैं, ये हमारा हो गया data सेलेक्ट। सॉरी, थोड़ा सा कम करते हैं साइज, इसकी साइज को भी थोड़ा सा कम कर देते हैं। और इसकी जो कलर है, इसकी कलर, इसको पहले तो मैं ये ले लेता हूँ, इसमें बॉर्डर ले लेता हूँ, ऑल बॉर्डर।
सर इसको हम चार्ट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं।
कर रहे हैं ना, आप देखते जाइए हम क्या क्या कर रहे हैं। इसको सेलेक्ट करके हम कर देते हैं इसको पूरे, इसको सेलेक्ट करके ग्रीन करना है, क्योंकि रिपोर्ट पॉजिटिव है इसलिए वो ग्रीन रहेगा तो अच्छा दिखेगा। ग्रीन के जगह पे ये ग्रीन सही रहेगा। और इसको भी सेलेक्ट करके हमने कर दिया ग्रीन, और ग्रीन एक लाइट कलर है, डार्क कलर है, तो इस पर सेल्स जो है इस तरह का दिखेगा तो अच्छा रहेगा, ठीक है। उसके बाद फिर हम यहाँ पे एक और पिवट लगाएंगे, तो वापस data में जाते हैं, insert pivot table, new existing worksheet, और हम सपोर्ट में। याद रखिएगा एक सीट तो एक पिवट तभी लगेगा, दूसरा पिवट तभी लगेगा जब मेरा एक पिवट फाइनल हो जाएगा।
सर थोड़ा सा रिपीट कर दीजिए, थोड़ा सा रिपीट कर दीजिए, जल्दी में हो जाएगा सर, हो गया सर।
नहीं, हमने data में Pivot table लगाया।
सर इसको dashboard क्यों बोलते हैं?
Dashboard इसलिए बनता है कि पूरी रिपोर्ट की कंट्रोल यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है जहाँ पे आप पिवट लगाना चाहते हैं, और फिर ओके कर दीजिए।
एक मिनट मैम, एक मिनट।
ओके करते ही पिवट यहाँ लग जाएगा। आ गया। अब मैं यहाँ पे रखता हूँ अपना प्रोडक्ट नेम,
रो में, ठीक है।
रो में नहीं, प्रोडक्ट रो नहीं रखता हूँ, प्रोडक्ट
टाइप प्रोडक्ट नेम ही तो होगा सर,
मैं एक बार हम देख रहा हूँ, प्रोडक्ट
कैटेगरी भी तो है। हाँ कैटेगरी रखेंगे सर।
प्रोडक्ट ने प्रोडक्ट नहीं, प्रोडक्ट कैटेगरी तो रख चुका हूँ, प्रोडक्ट नेम मैंने रखा। प्रोडक्ट नेम के बाद हम यहाँ पे अगले कॉलम में रखेंगे वही सेल्स एंड टोटल सेम। तो यहाँ हम सेल्स को रखते हैं, सेल्स, और वापस सेल्स को रखेंगे और इस पे वैल्यू फील्ड पे जाएंगे और यहाँ शो वैल्यूज में no calculation percentage of column, और यहाँ ये जो आता है इसका नाम मैं रखूँगा प्रोडक्ट नेम नहीं, सिर्फ प्रोडक्ट कर देता हूँ क्योंकि प्रोडक्ट नेम थोड़ा बड़ा हो जाता है। Product, sorry और यहाँ पे सेल्स, यहाँ सेल्स में स्पेस दे दीजिए और यहाँ पे परसेंटेज ऑफ परसेंटेज टोटल, ठीक है। लेकिन इसमें हमें पूरा नहीं दिखाना है, हमें दिखाना है यहाँ पे टॉप 10। क्या दिखाना है? टॉप 10, क्योंकि प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा है तो रिपोर्ट पे इस तरह के ज़्यादा रखेंगे तो कंफ्यूजन होगी, इसलिए हम वैल्यू में जाके टॉप 10 पे जाके यहाँ टॉप 10 का फिल्टर लगा देते हैं, तो रिपोर्ट थोड़ा छोटा दिखेगा, ठीक है। और फिर इसमें हम सेम फॉर्मेटिंग जो मैंने यहाँ रखा हुआ है, सेम फॉर्मेटिंग जो है मुझे वहाँ भी करना है, तो डबल डबल फॉर्मेटिंग करने का अच्छा है कि मैं फॉर्मेट पेंटर से पेंट कर देता हूँ। अच्छा, इसमें मैं क्या करना चाहता हूँ कि मेरा जो टोटल है ना ये नहीं दिखाना है, तो ऐसा हाइड होगा तो टोटल पूरा हाइड होगा, लेकिन मैं परसेंटेज 100% जो है इसको दिखाना चाहता हूँ, बट इसको नहीं दिखाना चाहता। तो उस केस में मैं क्या करूँगा कि जो टेक्स्ट कलर है ना उसको भी सेम कलर कर दूँगा, गायब हो गया सब। और इसमें जो मैंने लगा हुआ है हमारा ये बॉर्डर है, उसको हम नो बॉर्डर कर देते हैं क्योंकि हमें इसमें बॉर्डर नहीं चाहिए। इसको भी सेम ऐसा करते हैं, थोड़ा अच्छा दिखेगा इसलिए। अब बोलिए, अब तीसरा मुझे पिवट लगाना है, तो हर बार इस तरह से Copy paste करेंगे, हर बार जो पिवट लगाएंगे तो अच्छा है हम कॉपी पेस्ट करें।
Sir total. Yes ma'am.
तो पिवट को कॉपी किए और इसी के बगल में एक बार और कर देंगे तो पिवट लग जाएगा। बार बार data में जाके पिवट लगाने की जरूरत नहीं पड़ी, हमने पिवट को जस्ट कॉपी कर लिया, ठीक है। अब कॉपी करने के बाद अब इसमें मुझे चाहिए कंपनी का नेम, तो यहाँ से मैंने कंपनी का नेम रख दिया, बाकी रिपोर्ट बिल्कुल सेम रहेगी, सेल्स और ये आपका दिख रहा है। और सेम इसकी सेलेक्ट करते हैं और हम इसकी, अच्छा इसमें हमने बॉर्डर नहीं लगाया ये पहले वाले में, और इसको भी सेलेक्ट करके हमने इसको बॉर्डर लगा दिया, और इसको भी सेलेक्ट किया और हमने बॉर्डर लगा दिया, और इसको 100%, और मुझे ये नहीं दिखाना है तो कलर हमने ये डाल दिया सेम, तो नहीं दिखेगा। और मुझे वो सेल्स भी नहीं दिखाना है, ये भी नहीं दिखा, हाँ रहेगा, मतलब कि विजुअलाइजेशन हटा दे।
उसके बाद फिर वापस इसको हम कॉपी करते हैं और यहाँ रखते हैं अगले पिवट। अब कॉपी पेस्ट करने से फ़ायदा हुआ कि ये जो टोटल कर रहा था बार बार, वो टोटल अब मुझे बार बार करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इसमें मैं कस्टमर नेम हटाता हूँ और इसमें हमारे पास एक है सेल्स रिप्रेजेंटेटिव, इसको एम्प्लॉय भी कह सकते हैं, आप एम्प्लॉय को भी रख सकते हैं। तो मैंने एम्प्लॉय को लिया और एम्प्लॉय मतलब सेल्स रिप्रेजेंटेटिव होता है, यहाँ रख दिया, तो मेरा एम्प्लॉय वाइज बन गया टोटल। अब मुझे सेम फॉर्मेट चाहिए तो इसको सेलेक्ट करके फॉर्मेट पेंटर मैंने अप्लाई कर दिया, अगेन फॉर्मेट पेंटर मैंने नीचे अप्लाई कर दिया। उसके बाद हम इस सेलेक्ट करते हैं इसको और इसको हम दे देते हैं अपना कलर। बस ये हमारा हो गया। अब ये तो मैंने टेबल पिवट्स हमने बना ली। अब पिवट्स के नीचे मुझे बनाना है अपना चार्ट। तो सबसे पहले हम कैटेगरी का चार्ट बनाते हैं, कैटेगरी प्रोडक्ट जो है उसका चार्ट। तो हम कैटेगरी को सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ इंसर्ट करता हूँ कॉम्बो चार्ट। मुझे जो है कॉम्बो चार्ट चाहिए, तो यहाँ मैंने कॉम्बो पे गया, कॉलम है ऊपर नीचे कॉम्बो चार्ट आएगा, कॉम्बो, क्योंकि मुझे लाइन एंड कॉलम दोनों चाहिए, तो मैंने ले लिया लाइन एंड कॉलम, ठीक है, जिसमें सेकेंडरी एक्सिस भी अवेलेबल है। पहले वाले में सेकेंडरी एक्सिस नहीं है, दूसरे वाले में सेकेंडरी एक्सिस अवेलेबल है, जिस कारण से दोनों दिख रहा है। ओके, और मैंने इसको ओके किया। अब ओके करने के बाद इसको मैं लेके यहाँ आता हूँ, नीचे रखता हूँ, राइट क्लिक किया और मैंने किया हाइड बटन। सबसे पहले तो बटन्स को हाइड कर दीजिए, यहाँ पे हाइड ऑल बटन्स, ओके। और ये जो टोटल, इसके बाद मैं Pivot Table के डिजाइन, इसमें चार्ट के डिजाइन में जाता हूँ, क्विक लेआउट, और क्विक लेआउट में मैं सेलेक्ट करता हूँ इसको, नहीं, ये सही रहेगा, ठीक है। उसके बाद ये लाइनिंग रहने देते हैं, ये इसको सेलेक्ट करते हैं और यहाँ हमारे पास कुछ पहले से प्री डिफाइंड फॉर्मेट है, हम देखते हैं कि कौन सा फॉर्मेट इस पर सूट करेगा। तो ये फॉर्मेट सही रहेगा, ये फॉर्मेट मैंने ले लिया और इसको थोड़ा जो टाइटल है ना उसको थोड़ा छोटा करता हूँ। छोटा करने से क्या होगा, ये थोड़ा सा, हाँ छोटा करने से क्या होगा, थोड़ा ये बढ़ेगा। इसको भी थोड़ा छोटा कर देता हूँ तो ये थोड़ा सा स्पेस ले लेगा, और इसको भी थोड़ा छोटा कर देता हूँ, ठीक है। चार्ट टाइटल में मैं इसके अंदर टाइटल डाल देता हूँ CATEGORY, GORY category. अब वापस इस पे भी सेलेक्ट करते हैं और इस पे भी मान लीजिए मुझे अपना सेम, ये हमारा कॉम्बो चार्ट यहाँ होता है, कॉम्बो चार्ट लेना है। अब यहाँ पे मैं इसको रखता हूँ।
ना।
अब मुझे सेम फॉर्मेटिंग इस पे करनी है, तो मैंने इसको कॉपी किया और इसके ऊपर सेलेक्ट किया। मैं पहले चार्ट को कॉपी किया, दूसरे चार्ट पे क्लिक किया और होम के अंदर पेस्ट स्पेशल में जाएंगे तो नहीं आया पेस्ट स्पेशल। इसको कॉपी किया, यहाँ पे गया,
सर ये नहीं समझ में आ रहा है।
क्या समझ में नहीं आ रहा आपको?
ये जो पेस्ट चारों को सेलेक्ट करने का,
कौन चार होगा सेलेक्ट?
जो सेकंड वाला चार्ट बना रहे हैं आप।
हाँ तो अभी नहीं समझे, मुझे सेम इसी का फॉर्मेट यहाँ चाहिए। तो जो फॉर्मेटिंग आपने यहाँ की है 1 बाय 1 कर लीजिए, या फिर आप जो है इसको कॉपी करके इसकी फॉर्मेटिंग इस पे पेस्ट स्पेशल कर दीजिए, समझे? तो मैंने इसको सेलेक्ट किया और इसके ऊपर आए। अब राइट क्लिक में यहाँ पेस्ट स्पेशल तो नहीं है, पेस्ट है, तो सेम पेस्ट करेंगे तो सेम पेस्ट हो जाएगा, लेकिन सेम पेस्ट तो करना नहीं है, मुझे इसकी फॉर्मेटिंग चाहिए ना, data नहीं ना चाहिए मुझे। तो यहाँ पेस्ट स्पेशल होता है, पेस्ट स्पेशल पे क्लिक करते कुछ आ नहीं रहा है, मतलब कि पिवट के चार्ट के अंदर पेस्ट स्पेशल नहीं कर सकते, इसका मतलब। तो आपको
नहीं सर, इसको जो फास्ट है ना सर, फास्ट जो है इसको लेके आदर्श जाएगा, पेस्ट स्पेशल कर दीजिए सर। पहले कॉपी कीजिए फर्स्ट को, फर्स्ट को कॉपी कीजिए।
नहीं तो फिर प्रॉब्लम होगा ना ये। नहीं नहीं ऐसा नहीं कर सकते, ऐसा हम करेंगे कब जो नॉर्मल चार्ट होता है, क्योंकि इस चार्ट में ये चार्ट जो है कनेक्टेड है मेरे पिवट से,
हाँ या
और इसको जो इस चार्ट को कनेक्ट करना है मेरा अनदर पिवट से, तो इसको अगर कॉपी पेस्ट करेंगे तो फिर वो आपका data आएगा ना, data तो इसी से लिंक होगा ना,
नहीं, फिर पिवोट मारूंगा ना, फिर पिवोट जो को पिवोट में आना है उसको सिलेक्ट करूंगा ना चार्ट पे।
मतलब कि आप फिर राइट क्लिक करके आप चार्ट सेलेक्ट data पे जाके चार्ट सेलेक्ट करना चाहते
या
नहीं, गलत हो जाएगा, फिर वो रेंज ले लेगा, पिवट से कनेक्टेड नहीं रहेगा। नॉर्मल चार्ट में ये चीज़ कर सकते हैं, पर इसमें नहीं।
ओके।
तो इस कोई बात नहीं, नॉर्मल सा डिजाइन है। आप जो है सबसे पहले जो है इसमें चले जाएं, चार्ट के सेलेक्ट करें, डिजाइन, यहाँ पे आप जो है लेआउट में मैंने इसको सेलेक्ट किया है, इसको ले लिया, नहीं नहीं ये नहीं है, हाँ यहाँ। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने ये वाली चार्ट थी ना, इसको ले लिया, सिंपल, और इसको छोटा कर दिया। हालांकि कॉपी पेस्ट भी कर सकते थे, लेकिन हम यहाँ पे नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि पिवट चार्ट में फैसिलिटी कम होती है। और इसके बाद इसमें हम डालते हैं अपना प्रोडक्ट, समझे?
प्रोडक्ट के बाद फिर यहाँ आता है, इसको सेलेक्ट करते हैं, इस पर भी इंसर्ट करते हैं सेम। अब जैसे आपका, आप चलिए आपका फॉलो करते हैं, हम इस चार्ट को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करते हैं, ठीक है। अब राइट क्लिक कर सेलेक्ट data में जाते हैं और यहाँ जो है सेल्स और टोटल है, देख रहे हैं यहाँ पे एडिट करने का ऑप्शन आ रहा है, नहीं आ रहा है, आ रहा है सर?
नहीं, चार्ट data रेंज पे जो है ना, चार्ट data रेंज वो सिलेक्ट कर दीजिए ना, चार्ट data रेंज
चार्ट कहाँ चार्ट data रेंज आपको दिख रहा है,
सिलेक्ट data करिए,
कहाँ जाए सिलेक्ट data, हाँ सिलेक्ट data में गए और ये बोलना है, इसकी बोलना है, क्लिक करने का ऑप्शन ही नहीं दे रहा है ना सर, देख रहे हैं कहीं भी क्लिक नहीं हो रहा है।
चार्ट data रेंज।
मैंने पहले ही बोला है, बट आप मुझे भी <laughs> कंफ्यूज कर दिए, समझे। यहाँ वहाँ सेलेक्ट हो सकता है ना, एडिट कर सकते हैं ना, यहाँ से कुछ कर सकते हैं। यहाँ देखिए दिख रहा है।
ओके।
तो इंसर्ट किया कॉम्बो चार्ट, इसको सेलेक्ट किए, यहाँ पे गए, पहले यहाँ पे राइट क्लिक करके मैंने हाइड कर दिया। उसके बाद मैं डिजाइन में गया और लेआउट में गया, हमने चार्ट लेआउट नंबर 3 को सेलेक्ट किया और फिर हमने सेलेक्ट किया ये स्टाइल नंबर 2, और फिर जो ये कंपनी नेम वगैरह थोड़ा छोटा कर देते हैं ताकि चार्ट मेरा थोड़ा बड़ा दिखे। और फिर हम जो है इसको भी थोड़ा छोटा करते हैं और इसको भी थोड़ा छोटा करते हैं, ठीक है। और चार्ट टाइटल इसमें हमने दे देते हैं कंपनी या जो भी आपका है कंपनी। फिर आता है हमारा लास्ट चार्ट, चौथा नंबर चार्ट, इसको सेलेक्ट करते हैं, इंसर्ट और कॉम्बो चार्ट, कॉम्बो चार्ट में आते हैं और इस पे हम करते हैं राइट क्लिक, इसको करते हैं हाइड, और यहाँ डिजाइन में आते हैं, डिजाइन नंबर 2, और फिर हम यहाँ लेआउट में आते हैं, लेआउट नंबर 3, और ये हम नीचे रख देते हैं। और यहाँ पे चार्ट टाइटल में हम यहाँ पे देते हैं सेल्स पर्सन या सेल्स रिप्रेजेंटेटिव, जो देना चाहते दे दीजिए। तो हमारा पिवट और चार्ट बन चुका है, पिवट और चार्ट बन चुका है। अब जो है हम जी सिंपल सा, ये तो अभी कुछ नहीं है मैम, आगे अभी देखिए ना।
बहुत टफ है सर।
अब हम आते हैं अब चलिए आते हैं फाइनल Dashboard. फाइनल Dashboard पे आते हैं। सबसे पहले मैं जाता हूँ पेज लेआउट और यहाँ से ग्रिड लाइन को करता हूँ अनचेक, ठीक है, ताकि वाइट वाइट दिखे। और यहाँ पे सिंपल सा हम यहाँ लिखते हैं, मर्ज करते हैं। मर्ज करने के बाद लिखते हैं यहाँ पे सेल्स ट्रेडर मंथली परफॉर्मेंस, ठीक है सर। और इसको हम मिडल करते हैं और इसको थोड़ा बड़ा करते हैं और इसकी कलर हम ग्रीन रखते हैं और बोल्ड भी कर देते हैं। अब मुझे यहाँ पे चाहिए चार्ट, एक चार्ट चाहिए जिसको हम करना चाहते हैं सिटी वाइज रिपोर्ट चाहिए। तो एक चार्ट मैं यहाँ और बनाऊंगा, एक चार्ट यहाँ बनाऊंगा और इस पर राइट क्लिक करके शो फिल लिस्ट, इसमें एम्प्लॉई को मैं हटा देता हूँ, टोटल सेल्स हटा देता हूँ और मैं यहाँ पे जो स्टेट है ना, या सिटी भी ले सकता हूँ मैं, लेकिन फिलहाल मैं यहाँ पे स्टेट या मैप स्केल भी है, मैप स्केल रखते हैं, नहीं मैप स्केल हटा देते हैं, इसमें जस्ट मैं रखता हूँ अपना सिटी, सिटी और सेल्स। अब इसके ऊपर इंसर्ट करता हूँ अपना मैप चार्ट। अच्छा यहाँ प्रोडक्ट है, इसका नाम मैं कर देता हूँ सिटी। अब हाँ, मैप चार्ट ऐसे नहीं वर्क करेगा, इसको सेलेक्ट करके मुझे data के अंदर यहाँ कन्वर्ट करना पड़ेगा data टाइप। तो मैंने इसको कन्वर्ट कर दिया ग्राफिकली, पर ये चीज़ जो है वर्क नहीं करती है पिवट पे, तो मुझे इसको कॉपी करके पूरे पिवट को नॉर्मल data में कन्वर्ट करना होगा। समटाइम कुछ फीचर्स पेस्ट स्पेस पे पिवट पे वर्क नहीं करते हैं, तो उनको पेस्ट स्पेशल और फॉर्मूला का इस्तेमाल करना पड़ता है, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ से हटाता हूँ, इसको सेलेक्ट करता हूँ। data मेनू बार के अंदर आता है ज्योग्राफिकल। ज्योग्राफिकल करने से क्या होता है कि सारे सिटीज का जो ज्योग्राफिकल मैप्स है वो रीड कर लेता है आपका Excel. उसके बाद इस पे इंसर्ट कर सकते हैं हम map chart, fill map chart, ठीक है।
ये थोड़ा टाइम लगता है, आ जाएगा, थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। और इसको पैक, इसको यहाँ से हम कट करते हैं, कट करके ले जाते हैं Dashboard, जहाँ मुझे यहाँ इसको रखना है। तो पहला कॉलम था छोटा,
जल्दी जाओ।
यहाँ आ गया। और मैं इसके अंदर data लेवल ऐड करता हूँ और ऊपर चार्ट के इस चार्ट डिजाइन्स है, आप अपने हिसाब से डिज़ाइन ले सकते हैं, कौन सा डिज़ाइन है दिख रहा है। लेकिन इसमें अच्छा होता है कि हम स्टेट लेते हैं सपोर्ट चार्ट में। एक काम करता हूँ, मैं दोबारा इसको बनाता हूँ, इसको डिलीट करता हूँ, ठीक है। और दोबारा इसको पिवट को कॉपी करते हैं, यहाँ पे पेस्ट करते हैं, right click, show fill list. इसमें से मैं टोटल हटा दिया, सेल्स सिर्फ रखूँगा, परफॉर्मेंस हटा देता हूँ। परफॉर्मेंस की जगह पे मैं यहाँ पे स्टेट रखता हूँ। अच्छा, इसे मैप स्केल लिखा है, मैप स्केल क्या है? अच्छा, नंबर्स हैं, मैप स्केल्स वही चीज़ है जो मैंने यहाँ डाला हुआ, वही चीज़ है, जो सेल्स है ना वही है मैप स्केल्स। अब ठीक है ना, बेटर दिख रहा है ना, पूरा स्टेट हाईलाइट हो रहा है, दिख रहा है। अब इसके फॉर्मेट में जाते हैं, तो अलग अलग कलर्स हैं, आप जो कलर लेना चाहे, जैसा लेना चाहे वैसा ले सकते हैं। तो फिलहाल मैं वाइट रखता हूँ, लेकिन कलर अगर ग्रीन रहता तो अच्छा रहता, तो ग्रीन वाला कंसेप्ट लेता हूँ। तो ये देखिए ठीक लग रहा है, अब बेटर है। और चार्ट टाइटल में हम यहाँ पे ये जो चीज़ यहाँ लिखा हुआ है इसी को कॉपी करते हैं बाय स्टेट, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले मुझे एक टॉप सेल्स वगैरह निकालना है कि सबसे ज़्यादा टॉप सेल कौन किया है। तो यहाँ इंसर्ट करते हैं, इंसर्ट करके हम शेप्स लेते हैं, ये रहा ये वाला, और इसकी कलर ग्रीन रखते हैं, नहीं ग्रीन नहीं ब्लू रहेगा सही।
ये ठीक। यहाँ पे top sales representative, sales person या रिप्रेजेंटेटिव को डालना चाहते हैं या सेल्स ऑफिसर, कुछ भी आप लिख दीजिए। इसको मैं करता हूँ यहाँ पे सेंट्रल, यहाँ सेंट्रल, इसकी साइज को थोड़ा बढ़ाता हूँ, साथ में बोल्ड कर देता हूँ, ठीक है। और नीचे इसको यहाँ मर्ज करता हूँ, पूरे एरिया को मर्ज करके यहाँ लिंक करता हूँ, क्योंकि मेरे पास जो सपोर्ट data है, सपोर्ट data में आते हैं तो ये आपका प्रोडक्ट नहीं होना चाहिए, यहाँ आपका होना चाहिए एम्प्लॉय सेल्स पर्सन। और इसको मैं कर देता हूँ शॉर्ट, क्या कर देता हूँ, right click, sort largest to smallest, ठीक है। अब प्रिजर्व फॉर्मेट, आपकी फॉर्मेटिंग चेंज हो जा रही है, प्रिजर्व फॉर्मेटिंग हटा दीजिए। अब ये जो है M4, तो M4 का नाम आना चाहिए और उसके नीचे उसका टोटल आना चाहिए। तो यहाँ पे हमने इक्वल किया, इक्वल करने के बाद यहाँ सपोर्ट में M4 को सिलेक्ट कर लिया, M4 आ गया। अब इसके नीचे उसका टोटल अमाउंट आना चाहिए, तो अगेन मैं सपोर्ट में गए और ये क्या है टोटल अमाउंट, ये आपका N4 में, तो N4 मैं क्लिक नहीं करूंगा, क्लिक करूंगा तो गेट पिवट का data बन जाएगा, सो क्लिक नहीं करना है, ठीक है। अब मैं इसको थोड़ा सा और अच्छा दिखाने के लिए, मैं जा रहा हूं इंसर्ट और जा रहा हूं शेप, यहाँ पे इलस्ट्रेशन, और हमने इसको सेलेक्ट कर लिया।
इसकी यहाँ पे नो फिल, इसका जो बॉर्डर है, बॉर्डर के कलर और ये जो कलर है दोनों सेम होगा। बॉर्डर की साइज थोड़ी सी बड़ी हो, नहीं कलर सेम नहीं है, कलर अलग अलग है, ये वाले कलर। और एक काम करता हूँ, इसकी साइज बहुत ज़्यादा हो, साइज कम करता हूँ, थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, बहुत छोटा हो गया। डैशबोर्ड्स बनाने में टाइम लगता है मैम, और काफ़ी ज़्यादा मेहनत भी लगती है, समझे। और इसके बाद फिर इसको थोड़ा सा छोटा करेंगे और फिर यहाँ पे हम दूसरा इसी दोनों को यहाँ से कॉपी करते हैं और इसके नीचे रखते हैं। अब इसमें जो टॉप सेल्स है यहाँ पे YTD sales मतलब ईयर टू डेट।